दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं Supreme Court का एक Latest Judgement जारी किया गया है 14 दिसंबर 2023 को, और इस जजमेंट के अंदर यह साफ कर दिया है कि Nominee जो है वो अब हकदार नहीं होगा, ना ही उसका कोई लीगल ओनरशिप होगी। Nominee सिर्फ एक केयर टेकर है, एक प्रोटेक्टर है, जो असेट उसको दी गई है नॉमिनेशन के रूप में वो उसका एक केयर टेकर होगा, ना कि उसका हकदार। आइए जानते हैं क्या है इसके पूरे केस के फैक्ट्स है। दोस्तों, दो भाई है जिसकी ये पूरी, अ, जो है केस इस पर दिया गया है Supreme Court द्वारा, जिसके अंदर एक भाई को इनहेरेंट किया गया है, जो भी शेयर्स है, जो भी डिबेंचर सर्टिफिकेट है, वो एक भाई को इनहेरेंट किया गया है, लेकिन जो दूसरा भाई है वो उन शेयर्स और डिबेंचर्स के अंदर Nominee है और उसका ये कहना है, उसका ये ऑब्जेक्शन है कि अगर वो Nominee है तो यानी इसका मतलब ये है कि वो बेनिफिशियल ओनर है as per the companies act के हिसाब से, और वही एक लीगल ओनर माना जाना चाहिए। जो ये केस जो है बॉम्बे हाईकोर्ट में गया, जिसके अंदर अपील करी गई कि उसे जो Nominee, जो दूसरा भाई था जिसने ये अपील करी है बॉम्बे हाईकोर्ट के अंदर कि वही एक लीगल ओनर है, तो बॉम्बे हाईकोर्ट द्वारा ये साफ-साफ कहा गया कि जो Nominee है वो सिर्फ एक प्रोटेक्टर है जिसको जिम्मेदारी दी गई है उस प्रोटेक्शन के लिए, यानी जो भी शेयर्स, जो भी डिबेंचर है उसका सिर्फ प्रोटेक्टर है, वो कोई लीगल ओनर नहीं होता। जब तक कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव या लीगल हायरी ये क्लेम नहीं कर लेता अपना राइट, तब तक वो सिर्फ एक प्रोटेक्टर के रूप में ही रहेगा। इसके साथ ही जो नॉमि-, जो Nominee था, जो दूसरा भाई था, जो ये जो डिसीजन है वो यहां पर उसके अगेंस्ट आने के बाद अब Supreme Court में गया था, जिसके अंदर Supreme Court ने भी यही डिसीजन दिया है कि कंपनीज एक्ट जो 1956 है, कंपनीज एक्ट 2013 है, जिसके अंदर सिर्फ Nominee जो है वो ट्रांसफर ऑफ शेयर का प्रोसेस कर सकता है, ना कि वहां पर कोई सक्सेसर डिसाइड किया जाता है। सक्सेसर कैसे डिसाइड होता है? तो सक्सेसर डिसाइड होने के दो तरीके होते हैं। सक्सेसर पहला तो अगर कोई ओनर है, जो राइट ओनर है, अगर वो अपनी विल बना देता है तो उस केस में जो भी विल में जिसका नाम होगा उसी को उन प्रॉपर्टी का हकदार माना जाएगा। लेकिन अगर कोई विल नहीं होती है तो उस केस में हिंदू सक्सेशन एक्ट के हिसाब से या फिर इंडियन सक्सेशन एक्ट के हिसाब से ही यह निर्धारित किया जाएगा कि इसका असली हकदार कौन है। Nominee होने से उसका असली हकदार आप नहीं बन सकते, यह Supreme Court द्वारा साफ-साफ कहा गया। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन जो है वो दिया गया है। शक्ति वर्सेस जयानंद जयंत का यह केस है, हृषिकेश जॉय ने इसका जजमेंट दिया है, 7107 इसकी अब सिविल अपील नंबर है, और ये जो डिसीजन है वो 14 दिसंबर 2023 को जो Latest डिसीजन है, जो Latest Judgement है वो दिया गया है, जिसके अंदर साफ-साफ ये कहा गया है कि जो सक्सेसर है वो ये डिसाइड नहीं करता कि अगर कोई Nominee है, अगर किसी शेयर्स और डिबेंचर सर्टिफिकेट के अंदर कोई Nominee है तो वो डायरेक्टली सक्सेसर डिसाइड नहीं हो सकता। सक्सेसर डिसाइड होने के दो तरीके इसमें बताए गए हैं, एक तो या तो विल के थ्रू अगर सक्सेशन होगा, या फिर अगर विल नहीं है तो उस केस में हिंदू सक्सेशन एक्ट के द्वारा ही सक्सेशन किया जाएगा, ना कि किसी Nominee के बेस पर। तो यहां पर Supreme Court द्वारा यह फाइनल डिसीजन दिया गया कि Nominee शेयर्स एंड डिबेंचर्स का हकदार नहीं होगा अगर जब तक सक्सेशन डिसाइड नहीं होता, या फिर अगर कोई विल बनी हुई है, कोई इनहेरिटेंस दिया गया है, कोई विल बनी हुई है, तो उस केस में अगर वो है तो उसके हिसाब से ही डिसाइड किया जाएगा। Nominee के बेस पर जो है ट्रांसफर सिर्फ प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर होगा, ना कि वो उसका लीगल ऑनर होगा।